Hello friend, I am doctor Harshad Raval M D homeopath और मेरी चैनल में आपका स्वागत है। मित्रों, आज का वीडियो में हम आपको बताएंगे Paralysis. ये Paralysis क्या है, Paralysis का कौन सा प्रकार का Paralysis या लकवा हो सकता है, इसका क्या कारण हो सकता है, क्या साइन एंड symptoms होता है, इसको कैसे डायग्नोसिस किया जाता है, इसके लिए क्या आपको डाइट प्रोग्राम रखना चाहिए, कौन सा प्रकार की एक्सरसाइज करना चाहिए और इसके लिए Best homeopathic medicine क्या है। मित्रों, Paralysis एक बड़ा disease है, तो इसमें ये जो रोग है हमने part one and part two में डिवाइड किया है। क्योंकि जो Paralysis होता है तो सबसे पहले तो कोई भी दर्दी होता है ये आधुनिक सारवार के लिए जाता है, बाद में होम्योपैथिक के पास आता है। तो कैसे कंडीशन में आप होम्योपैथिक दवा ले सकते हैं और आपका जो इनक्योरेबल Paralysis है या आपको नब्बे परसेंट Paralysis क्योर्ड हो गया हो पर दस टका जो Paralysis में डिफेक्ट रह गई है, तो ऐसी कंडीशन में <clears throat> homeopathic medicine ये आपका शरीर का जो ज्ञान तंतुओं को रिस्टोर कर सकती है और आपका लाइफ अच्छा कर सकती है। मित्रों, हमारी जो भाग दौड़ लाइफ में हम सुबह में उठते हैं, ऑफिस जाते हैं, हमारा दिनचर्या करते हैं, हमारा लाइफ चलाते हैं, ऐसे कंडीशन में एकाएक आपका लाइफ रुक जाता है। इसका कारण ये भी स्ट्रोक्स होता है। तो स्ट्रोक्स क्या है? तो ये स्ट्रोक हमारा एक ज्ञान तंतुओं का disease है। सामान्यतः सब मनुष्य और प्राणी और पक्षी को ईश्वर ने ब्रेन दिया है, पर मनुष्य का जो ब्रेन है इसमें बहुत सारे प्रकार के ज्ञान तंतुओं के सेल्स होते हैं। ये हमारा शरीर को ब्रेन का भी विकास करता है और हमारे जो छोटे छोटे अंगों की जो संवेदना है या हमारा जो रिफ्लेक्टरी नर्व्स है उसका कंडक्शंस ये हमारा ब्रेन नर्व्स इम्पल्स करता है। ये ब्रेन जो हमारा शरीर में चौदह सौ ग्राम है और इसमें नंबर ऑफ प्रकार के न्यूरॉन्स होते हैं, पर इसमें कई बार विक्षेप पड़ जाता है और ये जो उनका जो कंट्रोल होता है ये हमारा शरीर के जुदा जुदा अंगों में कंट्रोल नहीं कर पाता है और शरीर क्षीण हो जाता है और हमारा कोई अंग हिल हिलना चलना बंद हो जाता है, तो इसको हम Paralysis या लकवा बोल सकते हैं। तो ये जो लकवा होता है, Paralysis होता है, ये कितने प्रकार के होते हैं? तो कई बार हमका ये शरीर का अलग अलग प्रकार और अलग अलग शरीर में उसका इफेक्ट होता है। कई बार फेस में लकवा होता है तो बल पैल्सी भी बोलता है। कई बार हमारा शरीर में एक ही अंगों का होता है तो उसको सेमियोपिया पैरालिसिस बोलते हैं, आधा अंग का पैरालिसिस होता है। कई बार एक अंग हाथ में होता है तो मोनोप्लेजिया बोलते हैं। कई बार हमारा पैर में होता है, दोनों पैर में लोअर एंड में होता है तो उसको पैराप्लेजिया बोलते हैं। कई बार हमारा हाथ और दोनों पैर में जो लकवा होता है तो उसको क्वाड्रिसेप्लेजिया बोलता है। दोनों हाथ और दोनों पैर में ये जो लकवा होता है तो उसको क्वाड्रिप्लेजिया बोलता है। ऐसे तरह अलग अलग प्रकार के पैरालिसिस होता है। तो उसका क्या कारण हो सकता है? तो सबसे पहले जो हमारा ब्रेन में ब्लड सर्कुलेशन नहीं होता है और उसको Brain stock बोलते हैं। तो Brain stock दो प्रकार के होते हैं। कई बार हमारा एम्बोलिज्म मतलब ब्लड की जो गांठ होती है और ब्रेन में चली जाती है और ये ब्रेन में अमुक एरिया में ब्लड सर्कुलेशन नहीं कर पाती है तो उसको वो थ्रोम्बस हो जाता है, तो इसके जरिए भी हमको एक पैरालिसिस हो सकता है। सेकंड थिंग, फैट एम्बोलिज्म या एयर एम्बोलिज्म, ये सडन हो जाता है। कई बार दर्दी हलन चलन करता है, ऑफिस में रहता है और फैट एम्बोलिज्म या उसको एयर एम्बोलिज्म आता है तो ये सडन लकवा या उसका डेथ भी होने की एक संभावना रहती है। तो सबसे पहले ये जो stroke है ये ये इसका वन ऑफ the cause है। सेकंड थिंग Hypertension, जो रक्तचाप जिन लोगों को ज़्यादा रहता है उन लोगों को भी Brain stock होने का संभावना रहती है। थर्ड कारण, जो लोग डायबिटीज़, हैवी डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं कर पाते, उनको भी ये लकवा होने की संभावना रहती है। कई बार लोग स्मोक करते हैं या ज़्यादातर अल्कोहल लेते हैं, नशा ज़्यादा करते हैं, उन लोगों को भी ये Brain stock या पैरालिसिस का हमला होने की संभावना रहती है। कई बार दर्दी को खून में ट्राइग्लिसराइड या हाइपरलिपिडोमिया मीन्स चर्बी कोलेस्ट्रॉल का प्रमाण ज़्यादा रहता है, उन लोगों को भी ये Brain stock होने की संभावना रहती है। जो लोगों को वो ओबेसिटी होती है या लैक ऑफ एक्सरसाइज होती है, सीडेंटरी लाइफ होती है, उन लोगों को भी Brain stock होने की संभावना रहती है। कई बार तो जो लेडीज़ जो प्रेगनेंसी रुकने के लिए जो कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स लेते हैं या प्रेगनेंसी में हाई ब्लड प्रेशर होता है तो इसके ज़रिए भी उनको Brain stock होने की संभावना रहती है। तो इसी तरह Brain stock होने का अलग अलग cause होता है। तो ये जब पैरालिसिस का हमला आता है तब दर्दी को क्या होता है? तो सबसे पहले तो दर्दी को अनयूजुअल वीकनेस लगता है, दर्दी को डिफ़िकल्टी इन स्पीच, बोल नहीं पाता है, दर्दी को हेडेक हो जाता है, दर्दी का हाथ पैर हलना मुश्किल हो जाता है और उसका बोलने में स्टैमरिंग स्पीच आता है, डिफ़िकल्ट टू वॉक, ये वॉक नहीं कर पाता है दर्दी, और दर्दी को कॉन्फिडेंट नहीं रहता है, दर्दी को लगता है कि नहीं मैं मेरा ये टेम्परेरी फेज़ है, तो जो ये टेम्परेरी फेज़ तुरंत वो रिकॉग्नाइज करे और कोई नज़दीक के हॉस्पिटल में जाता है तो दर्दी कई बार बच सकता है शॉर्ट पीरियड में। पर कई बार हम निग्लेक्शंस करते हैं और इसी तरह ये एक हफ्ता निकल जाता है तो कई बार हैवी Brain stock आने में भी संभावना रहती है। कई बार इसके ज़रिए हमारा हाथ पैर हलना मुश्किल हो जाता है, कई बार तो दर्दी को खाना पीना इससे भी मुश्किल हो जाता है, दर्दी को डिप्रेशन आ जाता है, एंग्जाइटी आ जाता है, दर्दी रेस्टलेसनेस हो जाता है। तो इसी तरह उनको ये symptoms आते हैं। मित्रों, इसके डायग्नोसिस ये कैसे करते हैं? तो आधुनिक साइंस में तो सबसे पहले डॉक्टर जो होता है तो पेशेंट की कंडीशन देखता है, दर्दी को जो हाथ पैर हिलाता है, जो एसिम्टोमेटिक होता है कि भाई हाथ पैर हिलता नहीं है, बोलने में डिफ़िकल्टी होता है, और दर्दी को जो देखने के बाद भी लोअर एंड का भी देख सकता है, दर्दी बोल नहीं पा सकता है, ऐसी कंडीशन होता है तो ये सिम्टम की वजह से जज कर सकते हैं। सेकंड थिंग, दर्दी को रिफ्लेक्स दिया करता है, जो एक हैमर प्रकार के डॉक्टर के पास होती है, उसको हैमरिंग अमुक पॉइंट पे करते हैं तो ये जो रिफ्लेक्ट होता है तो ये रिफ्लेक्शंस हाइपर हो जाता है, तो इसके ज़रिए भी दर्दी को कौन सा अंग में लकवा है, या कई बार तो दर्दी को प्रिकलिंग कोई निडल भी छुपा जाता है कि उसको सेंसेशन आता है कि नहीं आता है, तो उसको कोई टाँकने का या कोई गर्म चीज़ का भी संवेदना करना पड़ता है। तीसरी बात, जो उसका जो डायग्नोसिस होता है, ये कई बार एम आर आई या सी टी करने से भी मालूम पड़ जाता है कि ब्रेन में जो थ्रोम्बस है या ब्रेन में कोई एयर एम्बोलिज्म है या फैट एम्बोलिज्म है, तो इसके तरीके से रूल्ड आउट करते हैं। तो इसमें एंटी हेपेरिन medicine से भी ये क्लॉट डिसॉल्व करते हैं और रिस्क का मैनेजमेंट करते हैं, तो दर्द ही रिस्टोर हो जाता है। मित्रों, ये जो सब उसका डायग्नोसिस है, इसे क्या कॉम्प्लिकेशन होता है? तो दर्दी को एक तो मेंटली एंड फिजिकली कॉम्प्लिकेशन होता है, दर्दी चल नहीं पाता है, डिफिकल्ट टू वॉक होता है, खा नहीं पाता है, मेंटली डिप्रेस हो जाता है, रोने लग जाता है, इनवॉलेंट्री आंखों में से पानी आ जाता है, कॉन्फिडेंट नहीं रह सकता है, घर से बाहर जाना भी मुश्किल हो जाता है, कई बार इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्स भी फील करता है, कई बार लॉन्ग टर्म ये बेड सोर सो जाता है तो इसे बेड सोर हो जाता है। तो इसी तरह उनका जो symptoms होता है और उसका कॉम्प्लिकेशन भी होता है। मित्रों, मैंने ये जो वीडियो में आपको बताया कि ये Paralysis क्या है, इसका क्या कौन से प्रकार है और कौन कौन से प्रकार से या कौन सा cause से ये लकवा हो सकता है और इसको कैसे डायग्नोसिस किया जाता है और ये क्या कॉम्प्लिकेशन है। तो ये ये आप वीडियो में आप एजुकेट हो सकता है। वीडियो लंबा नहीं हो जाए इसलिए मैं दूसरा पार्ट में इसको कौन से प्रकार के आप फूड दे सकते हैं, क्या होम medicine आप उनको दे सकते हैं और कौन सा Best homeopathic medicine है, इसके उपचार में होम्योपैथी कैसे मदद कर सकता है, तो इसके बारे में बताएंगे। मित्रों, होम्योपैथिक में कई बार ऐसा होता है कि जब भी हॉस्पिटलाइजेशन के बाद, लंबे टाइम के बाद, फिजियोथेरापिस्ट के बाद दर्दी को ठीक तो हो जाता है, पर दर्दी को दो से तीन परसेंट अभी कुछ उसको लगता है कि नहीं, मेरा ग्रिप कम हो गया है, मैं प्रॉपर बोल नहीं पा सकता हूँ, मेरा मेंटली एंग्जाइटी लेवल बढ़ जाता है, डिप्रेशन आ जाता है, एंग्जाइटी आ जाता है, या मेरा जो पैर है प्रॉपर नहीं पड़ जाता, ज़मीन पर पड़ता है, या मेरे पैर में नमनेस आ जाती है, सुन्नेस आ जाती है। तो ऐसे तरह के जो symptoms होते हैं वो रिस्टोर करने में बहुत अमोघ medicine है। तो मेरा वीडियो सेकंड ज़रूर देखना, इसमें हम होम medicine बताएंगे और बेस्ट जो homeopathic medicine है इसके बारे में हम आपको बताएंगे। मित्रों, ये मेरा वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। धन्यवाद।